हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में इस कुर्ती के नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर कर रही हूँ। कुर्ती की कटिंग मैंने ऑलरेडी कर ली है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी इसकी नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग। यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है जिसकी चौड़ाई नौ इंच है और इसकी लंबाई मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच। कुर्ती की कटिंग का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर कुर्ती की कटिंग के वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप एक बार देखना चाहें तो उन वीडियोस को देख सकते हैं। यहाँ पर अब मैंने इसे फोल्ड कर लिया है और मैं साढ़े चार इंच पर यहाँ निशान लगाऊंगी क्योंकि मैं इसे बराबर करूँगी जो थोड़ा सा तिरछा है मेरा पेपर पेस्टिंग, तो इस तरीके से मैं उसे सीधा यहाँ पर मार्क करूँगी, बाद में मैं इसे कट कर लूँगी। अब इसके बाद में हम यहाँ पर योक के लिए निशान लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं एक साइड से साढ़े चार इंच है, इस तरफ से मैं यहाँ पर ढाई इंच पर निशान लगाऊंगी और तिरछा मैं इसे इस कॉर्नर से मिला लूँगी इस तरीके से। तो इसका जो शेप है वो एक तरफ से थोड़ा चौड़ा होगा और एक तरफ से थोड़ा नैरो होगा। इस तरीके का योक पार्ट जो है मैं तैयार करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। में हम नेक विड्थ का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर नेक विड्थ में रखने वाली हूँ ढाई इंच। ढाई इंच पर मैं यहाँ निशान लगाऊंगी और नेक की जो लंबाई है वो मैं रखने वाली हूँ साढ़े छः इंच। तो साढ़े छः इंच पर निशान लगा के मैं बॉक्स तैयार कर लूँगी। आप इसमें कोई सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अब देखिए यहाँ साढ़े तीन इंच पर लगाऊंगी और उसके बाद मैं यहाँ से इस तरह से तिरछा उस पॉइंट से मिला लूँगी। आप चाहे तो स्केल से भी ये लाइन इस तरह से सीधी मिला सकते हैं। अब इसके बाद में देखिए मैं इसे ओपन करूँगी और दूसरे साइड भी हम सेम जो निशान है उसे ड्रॉ कर लेंगे। हल्का हल्का जो है इसके ऊपर दिखने लगा है। अब मैं इसे डार्क कर लूँगी ताकि इस तरफ भी सेम शेप जो है वो बन जाए। तो इस तरीके का मैं कुछ नेक रखने वाली हूँ। अब इस पेपर पेस्टिंग को मैंने फैब्रिक के ऊपर देखिए पेस्ट कर लिया है प्रेस की हेल्प से। इस तरीके से थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक हम लेंगे और अब मैं इस तरफ से मार्किंग करूँगी, यानी कपड़े वाले साइड से हमें मार्किंग करनी है। यहाँ पर सिर्फ मैंने आपको पेपर पेस्टिंग पे बताया है कि मैं किस तरह का नेक रखने वाली हूँ। तो अब मैं इस फैब्रिक के ऊपर देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है सेम नेक की, और ये जो पेपर पेस्टिंग है उसके निशान भी मैंने यहाँ पर लगा लिए जहाँ तक कि पेपर पेस्टिंग आ रहा है। तो यहाँ से मैं सेंटर का निशान लगाऊंगी और इस सेंटर वाले निशान को मैं ऊपर नेक से मिला लूँगी इस तरह से सीधी लाइन से। अब यहाँ से आप देख सकते हैं आठ इंच आ रहा है पूरा। तो यहाँ पर दो दो इंच की दूरी पर मैंने ये निशान लगाया है सेंटर वाली लाइन पे, और उसके बाद में उसे मैंने तिरछा ऊपर की तरफ में इस तरह से लाइन बना ली है। तो ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके का बन गया जो कि बहुत आसान है और बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था।
इसके बाद हम लेंगे लेस और अब हमें इन लेस को लगाना है। तो पहले ये तिरछी जितनी भी लाइंस है इन पर हम इस लेस को लगाएंगे। सिंपल आपको इसे स्टिच करना है इन तिरछी लाइनों के ऊपर। तो ये लेस मैंने लगा ली है तिरछी सभी और अब इसके बाद में हमें सेंटर में लेस लगानी है। तो सेंटर में मैं इस तरह से दो लेस जो है वो लगाने वाली हूँ। तो ये दोनों लेस मैंने सेंटर में लगा ली है। अब हमें यहाँ पर लेस अटैच करनी है जहाँ तक हमारा पेपर पेस्टिंग है वहाँ तक। तो पेपर पेस्टिंग के ऊपर ही आपको लेस लगानी है। लेस को अब हम रखेंगे उल्टा, उल्टा करके उसका फेस हम रखेंगे सेंटर की तरफ, यानी नेक की तरफ हमें इस तरह से रखना है लेस को। और उसके बाद में ये पूरी जो हमारी पेपर पेस्टिंग है उसके चारों तरफ हमें ये लेस लगा लेनी है, यानी कि तीनों तरफ हमें ये लेस लगा लेनी है इस तरीके से। तीनों तरफ हमने ये लेस जो है लगा ली है। अब इसके बाद में हम ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। मैंने थोड़ा इसे ट्रिम कर लिया था। अब इसके बाद में मैं इसे इस तरह से फोल्ड करूँगी और फोल्ड करने के बाद में हमें इसे इस लेस के बिल्कुल किनारे से स्टिच करना है। तो इसे भी हम सभी साइड से स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद में देखिए ये इस तरीके से रेडी हो चुका है। मैंने ये फैब्रिक इसके ऊपर फोल्ड करके स्टिच कर लिया। अब हम इसे इस तरह से खोलेंगे और अब इसके ऊपर हम टॉप स्टिच कर लेंगे। तो ये तीनों साइड हम इसी तरह से पूरा खोलने के बाद में टॉप स्टिच कर लेंगे। मैंने टॉप स्टिच कर ली है और नेक का योक पार्ट जो है मेरा इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने ये ले लिया है कुर्ती का मेन फैब्रिक, उसके ऊपर रख लिया है लाइनिंग वाला फैब्रिक और सेंटर मार्क कर लिया है। अब मैंने ले लिया है योक पार्ट और इसे मैंने उल्टा रख लिया है लाइनिंग वाले फैब्रिक के ऊपर और सेंटर में मैं यहाँ पर एक पिन से इसे सिक्योर कर लूँगी। अब ये जो नेक की हमने मार्किंग की थी उसके ऊपर हमें करनी है स्टिचिंग। तो नीचे मेन फैब्रिक है, उसके ऊपर लाइनिंग वाला फैब्रिक, उसके ऊपर योक पार्ट है और इसके बिल्कुल किनारे से हमने स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद में हम जैसे सिंपल नेक में छोटे-छोटे कट्स लगाते हैं और कट्स लगा के हम इसे पलट लेते हैं, ऐसे ही हमें इसे फ्रंट वाले साइड में यानी सामने वाले साइड में हमें इसे पलट लेना है। तो ये देखिए कट्स ज़रूर लगाइएगा जिससे कि नेक, नेक आपका आसानी से पलट सके और फिनिशिंग और ज़्यादा अच्छी लग सके। तो यहाँ पर मैंने इसे फ्रंट साइड में पलट लिया है। पलटने के बाद में अब देखिए इसके ऊपर आप चाहे तो एक बार टॉप स्टिच कर लीजिए या फिर मैं तो यहाँ पर लेस लगाने वाली हूँ क्योंकि इसी के ऊपर अब मुझे ये लेस लगानी है बिल्कुल किनारे से। इस लेस को लगाने के साथ ही मेरा जो नेक है ये इस तरीके से कुछ तैयार हो चुका है। योक पार्ट जो है मैंने यहाँ पर अटैच कर लिया है, नेक मेरा बन चुका है। अब बिल्कुल इसके किनारे से आपको यहाँ पर स्टिचिंग कर लेनी है ताकि ये जो योक पार्ट है ये भी आपकी कुर्ती के साथ में अटैच हो सके।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस कुर्ती को अगर आप प्लेन फैब्रिक पर बनाएंगे तो ये ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। इसके साथ में मैंने कफ स्लीव बनाई है। आप देख सकते हैं कि ये कुर्ती का नेक और जो स्लीव है वो कितनी अच्छी लग रही है। इन स्लीव का वीडियो भी मैं बहुत जल्द आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.